हेलो दोस्तों, आप लोग स्वागत करता हूं आज के एक नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में आप जानेंगे दोस्तों आधार बैंक सेंडिंग स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों आधार NPCI आपका bank account से लिंक है या नहीं, आप यहां पे कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सभी को बता दूं दोस्तों कि आधार NPCI आपका bank account से लिंक होता है, तभी दोस्तों यहाँ पे सरकारी योजना का आप डायरेक्ट लाभ उठा सकते हैं। जो भी सरकारी फंड से यहाँ पे पैसे आते हैं दोस्तों डायरेक्ट आपके अकाउंट में आते हैं। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे आपका जो आधार सेंडिंग आने के दोस्तों आधार NPCI आपका लिंक है या नहीं, स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पे क्या करना होगा, तो चलिए आप सभी को बतलाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे स्टेटस जानने से पहले अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप सभी को क्या करना होगा, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप सभी को गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी को क्या करना है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको टाइप करना है Aadhaar npci bank linked status. तो यहाँ पे आपको टाइप करना है Aadhaar npci bank linked status. उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे UID की तरफ से एक नए पोर्टल ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं check your Aadhaar bank account linked status पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नए इंटरफेस खुल के आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे स्टेटस चेक करने के लिए ऑप्शन दिया जाता है नीचे को ओर, और आपको चले आना है नीचे को ओर। और नीचे को ओर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिया जाता है। पहला जो ऑप्शन दिया जाता है दोस्तों Aadhaar number, और दूसरा जो ऑप्शन दिया जाता है वर्चुअल आईडी। यानी कि दोस्तों दो तरीके से आप यहाँ पे स्टेटस को चेक कर सकते हैं कि आपका NPCI link है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, अगर दोस्तों आपके आधार कार्ड नंबर है या फिर वर्चुअल आईडी तो यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है। अगर आपके पास वर्चुअल आईडी तो आपको वर्चुअल आईडी पे सेलेक्ट करना है, अगर आपके पास Aadhaar number है तो Aadhaar number पे सेलेक्ट कर लेना है। तो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपको जो भी आपका Aadhaar number है यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। तो जल्दी से दोस्तों यहाँ पे आप सभी को टाइप कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे फटाफट टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद क्या करना है चलिए आप सभी को बतलाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैं यहाँ पे Aadhaar number टाइप कर दिया। यहाँ पे कैप्चर मिल जाता है, इस कैप्चर को दोस्तों यहाँ पे आपको फिलअप कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ध्यान पे रहना है, रखना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो भी कैप्चर जिस लेटर पे उसी लेटर पे आपको टाइप करना होगा, तभी दोस्तों यहाँ पे आपका शो करेगा। उसके बाद दोस्तों जैसे आप यहाँ पे कैप्चर टाइप कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पे सेंड OTP का ऑप्शन मिल जाता है, आपको सेंड OTP पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हो उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर में जो आपका आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर में आपका छः डिजिट का OTP जाता है। तो चलिए मैं यहाँ पे OTP आ चुका है, चलिए मैं यहाँ पे OTP check कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों मेरा OTP आ चुका है। तो इस OTP को आपको क्या करना है, इस OTP को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको चले आना है बैक।
और बैक आने के बाद दोस्तों फिर से आपको चले आना है उसी पेज पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे की ओर चले आना है और यहाँ पे इंटर ओटीपी का ऑप्शन मिलता है आपको। यहाँ पे क्या करना है, ओटीपी को यहाँ को पेस्ट कर देना है, यानी कि यहाँ पे टाइप कर देना है और यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक कर देते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे नया इंटरफेस खुल के आ चुका है और यहाँ पे पता चल जाता है कि दोस्तों यहाँ पे जो आपका आधार बैंक सेंडिंग हुआ है या नहीं, यहाँ पे आपका Status शो कर देता है। और यहाँ पे आपका npci यहाँ पे लिंक है या नहीं, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आ जाता है congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे डन लिखा हुआ आ रहा है और कंग्रेचुलेसन, और यहाँ पे साइन का टिक लग जाता है, यानी कि दोस्तों आपका आधार कार्ड से Aadhaar npci link है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे बैंक सेंडिंग यहाँ पे Status शो कर दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट में आपका Aadhaar number शो कर देता है, बैंक सेंडिंग का Status एक्टिव है। अगर दोस्तों यहाँ पे आपका एक्टिव नहीं लिखा हुआ है तो दोस्तों आपको एक्टिव करवा लेना है, क्योंकि दोस्तों जब तक आपका एक्टिव रहेगा आपका Status तभी तक आपका यहाँ पे किसी योजना का लाभ डायरेक्ट ले सकते हैं। तो अगर दोस्तों यहाँ पे एक्टिव नहीं रहेगा तो दोस्तों आप किसी योजना का डायरेक्ट लाभ नहीं ले सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे मेन पॉइंट होता है एक्टिव होना चाहिए आपका बैंक सेंडिंग Status. उसके बाद दोस्तों बैंक सेंडिंग डेट यहाँ पे आपको दिखाया जाता है कि किस डेट को किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईस नौ दो हज़ार सत्रह को, और यहाँ पे स्टेट यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बैंक नाम यहाँ पे शो कर रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। यानी कि दोस्तों जो भी बैंक में आप फर्स्ट टाइम अकाउंट खुलवाते हैं उसी अकाउंट में आधार सीडिंग किया जाता है। तो आप सभी को बता दूं आधार सीडिंग उसी बैंक में किया जाता है, लेकिन दोस्तों आपको क्या करना है, अगर दोस्तों आपका दूसरा अकाउंट नंबर किसी और बैंक में खुलवा रखे हैं और डायरेक्ट उस पर आप लाभ लेना चाहते हैं तो दोस्तों आपको बैंक में जाके संपर्क करके दोस्तों उस बैंक का आपको आधार सीडिंग करवा लेना है, तभी दोस्तों आप वहां पे लाभ ले सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर आप पहले से किसी और बैंक में आपका आधार सीडिंग हो चुका है और दोस्तों आप किसी और बैंक का आप अकाउंट नंबर दे देते हैं और वहाँ पे आपको पैसा नहीं आता है, क्योंकि दोस्तों किसी और अकाउंट में आपका आधार सीडिंग हुआ है इसलिए आपका उस अकाउंट में पैसा नहीं आ पाता है और आप सोचते हैं कि अब मेरा पैसा क्यों नहीं आ रहा है और आप परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से आपको चेक कर लेना है। तो दोस्तों आपको इसी तरह से चेक कर लेना है और दोस्तों यहाँ से आप आधार सीडिंग कर लेना है ताकि दोस्तों आने वाली हर योजना का आप लाभ ले सकते हैं। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर ले। इसी तरह से नए नए रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं।